अभी के टाइम में ऐसा ऐसा पेंट आया है कि लोहा को बिल्कुल एल्युमिनियम भी बनाया जा सकता है। जी हाँ दोस्तों, बिल्कुल आप सही सुन रहे हैं। आगे हम दिखाते हैं आपको, ये रहा लोहे का रेलिंग बना हुआ जिस पे हमने पेंट किए हैं। अभी के टाइम में लग रहा है जो बिल्कुल एल्युमिनियम से बना हुआ है। आइए पूरा फुल जानकारी देते हैं हम कैसे इस पे यूज किए हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं कलाकार राजीव रंजन और आप लोग देख रहे हैं यूट्यूब चैनल kalakaar Jhakash.
अच्छा सुनो, सब्सक्राइब करते वक्त ना घंटी बजा देना ताकि जब मैं ऑनलाइन आऊँ तो तुम्हारे फ़ोन की भी घंटी बजे। <laughs>
दोस्तों यही रेलिंग सब है जिस पे आज हम पेंट करने वाले हैं aluminium paint. जी हाँ दोस्तों, इस पे पहले हम एक कोट प्राइमर, मेटल प्राइमर कर दिए थे, पर बगल सब में दीवार पर जो पेंट किए थे उसी का कुछ छींटा सब पड़ गया। उसके बाद इस पे सफाई करके उसके बाद इस पे हम पेंट करना शुरू करेंगे। देख सकते हैं यही सब रेलिंग है, बिल्कुल लोहे की बना हुआ है, पर आज aluminium paint इस पे करना है। और साथ साथ आप देख सकते हैं जो ये खिड़कियों का ग्रिल सब भी आज पेंट करना है। तो सिंगल कोट दरवाज़ा और चौकाट सब में हम लगा दिए हैं, पर आज पेंट करना है। तो चलिए हम दिखाते हैं पहले पेंट। तो ये रहा इंडोको का गोल्ड सीरीज aluminium paint. जी हाँ दोस्तों, आधा लीटर है। इसका पैकिंग आप देख सकते हैं कुछ इस प्रकार है। तो आ, ये आधा लीटर का पैक है और इसको डब्बा खोलते ही आप देख सकते हैं इसमें छोटा सा एक और डब्बा रहता है जिसका पेस्ट अलग और लिक्विड अलग रहता है। आप देख सकते हैं जितना चमक आप बढ़ाना चाहते हैं तो उतना आपको उसमें डालना पड़ेगा। तो हमने एक छोटा सा डब्बा लिए, उसमें थोड़ा सा जो है लिक्विड डाले और पेस्ट जो है अलग जो रहता है, ये चमक है, ये शाइनिंग जितना आप दीजिएगा तो उतना चमक बढ़ेगा और लाइट रहेगा इस पेंट में। तो ये अलग-अलग रहता है, पर ये इसको जो है पेस्ट डाल के अच्छी तरह से मिक्स कीजिए। मिक्स करने के बाद थोड़ा सा और उसमें लिक्विड डाल लीजिए और अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए। मिक्स करने के बाद जो है आप एक छोटा ग्रिल सब अगर कर रहे हैं तो एक इंच का ब्रश यूज कीजिए। एक इंच ब्रश यूज करने में बहुत अच्छा होता है और ज़्यादा छींटे भी नहीं पड़ता है। तो देख सकते हैं सेम इसी तरह आपको भी करना है अगर आप अपने घर में कहीं ग्रिल सब कर रहे हैं तब। दोस्तों ये सब कर रहे हैं, अगर रेलिंग, ये तो रेलिंग बना हुआ है, अगर कोई बाहर में ग्रिल रहता तो उस पर पेंट ही करते, पेंट करने के बाद ही उस पर aluminium paint करते हैं। तो दोस्तों देख सकते हैं जो ये रेलिंग का लुक ही चेंज हो जाता है aluminium paint करने के बाद। तो देख सकते हैं जो सेम इसी तरह किया जाता है।
दोस्तों एक बात ध्यान रखिएगा, जो aluminium paint आप कहीं भी यूज़ कर रहे हैं तो इस पर डबल कोट नहीं होता है, बस सिंगल सिंगल ही अच्छी तरह से मिला के करना पड़ता है। और देख सकते हैं ये रहा ग्रिल, खिड़कियों सबका ग्रिल, इस पर भी पेंट करना है। तो इसको अच्छी तरह से पहले सफाई कर लीजिए, धूल मिट्टी हटा लीजिए और उसके बाद ही इस पर करना शुरू कीजिए। तो दोस्तों इससे पहले का वीडियो आप लोग नहीं देखे हैं, जो इस घर में हम दीवार और स्टेंसिल डिजाइन बहुत ऐसा सा हम पेंट किए हैं, वॉल पुट्टी कैसे करें और एपेक्स प्लास्टिक पेंट कैसे करें, तो बिल्कुल ऑलरेडी इस चैनल पे वीडियो बना है। डिस्क्रिप्शन में हम लिंक दे देंगे इस वीडियो का, डिस्क्रिप्शन में आप वहां से भी देख सकते हैं और एंड स्क्रीन से भी आप देख सकते हैं। तो दोस्तों बहुत ही अच्छा अच्छा टेक्सचर डिजाइन इस घर में हम बनाए हैं, तो आपको स्टेप बाय स्टेप वीडियो देखने को मिल जाएगा। तो देख सकते हैं दोस्तों aluminium paint करने से पहले खिड़की में आप देख लीजिए किस तरह है, और ये रेलिंग सब में देख सकते हैं। और पेंट करने के बाद आप देख सकते हैं कितना लुक ही चेंज हो गया, बहुत ही सुंदर लग रहा है। देखिए रेलिंग सब भी कितना अच्छा लग रहा है। तो हमने ये रेलिंग में जो के नीचे में aluminium paint किया और ये पाइप में जो है लोहे के जो पाइप बना हुआ रेलिंग, इसमें हम सिंगल रेड एनेमल पेंट किए हैं। देख सकते हैं कितना शाइनिंग है इस पेंट में और काफ़ी चमक भी है। दोस्तों अगर आप भी इस तरह पेंट यूज करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, बहुत ही अच्छा ज़बरदस्त पेंट सब है इसमें, हमने बार-बार यूज किए हैं। तो दोस्तों इसी तरह बने रहिए इस चैनल पे और इसी तरह और भी वीडियो देखने के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय दोस्तों।